Hello friends, welcome to our YouTube channel BHU Pathshala. This is Neha here and here daily dose video. इस वीडियो में हम MULTIPURPOSE PROJECT topic को कवर करेंगे। Well, first question, yes again test series join नहीं किया है, टेस्ट सीरीज ऐप पर अवेलेबल हो गया है 10, जाइए ज्वाइन कीजिए, सॉल्व कीजिए। प्रिपरेशन आपकी 100% स्ट्रांग हो गई है। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है और इसके लिए टेस्ट सीरीज सॉल्व करना ज़रूरी है, राइट। 10 डेज़ में टाइम मैनेजमेंट को इम्प्रूव करो, जल्दी से जल्दी पेपर सॉल्व करना सीखो गाइस, वरना पता चला कि सारे आ रहे थे और हम करके नहीं आए, ठीक है ना। भारत की सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है दामोदर नदी घाटी परियोजना। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू जी ने। स्वतंत्र भारत की सबसे पहली बहुउद्देशीय परियोजना है दामोदर नदी घाटी परियोजना। दामोदर नदी घाटी निगम कब स्थापित हुई? 1948 में स्थापित हुई। उकाई परियोजना कहाँ स्थित है? गुजरात के ताप्ती नदी पर स्थित है। वेल, ये हमारे क्वेश्चंस थे, इस टाइप के क्वेश्चंस आस्क किए जाते हैं। अभी हम फटाफट सारे परियोजना को देख लेते हैं। इडुक्की परियोजना ये पेरियार नदी पर है और पेरियार नदी कहाँ पर है? केरला में है। ध्यान रखो कौन सी नदी किस स्टेट में है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। उकाई ये परियोजना ये ताप्ती नदी पर है और ये कहाँ? गुजरात में बहती है। काकड़पाड़ा परियोजना ये ताप्ती नदी पर है और गुजरात में है। कोल डैम परियोजना सतलुज नदी पर है और ये हिमाचल प्रदेश में पड़ती है। गंगा सागर परियोजना चंबल नदी पर है, चंबल नदी मध्य प्रदेश में बहती है। जवाहर सागर परियोजना चंबल नदी पर है और चंबल नदी राजस्थान में बहती है। जायकाबाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर है, गोदावरी नदी महाराष्ट्र में है। टिहरी बांध परियोजना भागीरथी नदी पर है और भागीरथी नदी उत्तराखंड में बहती है। तिलैया परियोजना बराकर नदी पर है और बराकर नदी झारखंड में बहती है। तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर है और झेलम नदी जम्मू एंड कश्मीर में बहती है। दुर्गापुर बैराज परियोजना ये दामोदर नदी पर है और दामोदर नदी वेस्ट बंगाल में बहती है। दुलहस्ती परियोजना ये चिनाब नदी पर है और चिनाब नदी जम्मू एंड कश्मीर में बहती है। नागपुर शक्ति गृह परियोजना ये कुराड़ी नदी पर है और ये महाराष्ट्र में बहती है। नागा अर्जुन सागर परियोजना ये कृष्णा नदी पर है और कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश में बहती है। नाथपा झाकड़ी परियोजना ये सतलुज नदी पर है और सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में बहती है।
पंचेत बांध परियोजना, पंचेत बांध दामोदर नदी पर है और दामोदर नदी झारखंड में बहती है। पोचमपाद परियोजना, पोचमपाद परियोजना ये महानदी पर है और महानदी कर्नाटक में बहती है, महानदी। फरक्का परियोजना ये गंगा नदी पर है और गंगा नदी वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में बहती है। बाण सागर परियोजना ये सोन नदी पर है और सोन नदी कहाँ है? मध्य प्रदेश। भाखड़ा नंगल परियोजना सतलुज नदी पर है और सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में बहती है। भीमा परियोजना पावन नदी पर है और पावन नदी तेलंगाना में बहती है। माता टीला परियोजना ये बेतवा नदी पर है और बेतवा नदी उत्तर प्रदेश से बहती है। रंजीत सागर बांध परियोजना ये रावी नदी पर है और ये नदी जम्मू एंड कश्मीर में बहती है। राणा प्रताप सागर परियोजना ये चंबल नदी पर है और ये राजस्थान में बहती है। सतलुज परियोजना ये चिनाब नदी पर है और जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी बहती है। सरदार सरोवर परियोजना ये नर्मदा नदी पर है और नर्मदा नदी गुजरात में बहती है। हिडकल परियोजना ये घाट प्रभा परियोजना, सॉरी, ये घाट प्रभा रिवर पर है, घाट प्रभा रिवर पर है हिडकल परियोजना और घाट प्रभा जो नदी है ये कर्नाटक में फ्लो होती है। ओके, सो वेल यहाँ पे हमने बताया किस टाइप के क्वेश्चंस MULTIPURPOSE PROJECT से आस्क किए जाते हैं और कौन सा MULTIPURPOSE PROJECT किस नदी पर है और कौन सी नदी किस राज्य में है। होप आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। वीडियो को लाइक करके फ्रेंड्स को शेयर भी कर दो बिकॉज लास्ट टाइम कोई मिस्टेक नहीं करनी है। Bye bye, thank you. Comment section में मुझे बताना ज़रा, बिहार की शोक किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? मैं ये बता रही हूँ, जो नदी है उस नदी को शोक इसलिए कहा जाता है क्योंकि हर साल ना बाढ़ आ जाता है उसकी वजह से, जिसकी वजह से आप समझ सकते हो कि बिहार की हालत क्या होती होगी। तो वेल मुझे बताओ नाम उस नदी का क्या है। Bye, thank you.